हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel examwithme में। आज यहाँ पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं UPSSSC के एग्जाम से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट अपडेट के साथ। जैसा कि आपको फ्रेंड्स प्रीवियस वीडियो में बताया गया कि जो UPSSSC का एग्जाम कैलेंडर है वो जारी कर दिया गया है। उसमें तमाम एग्जाम है, जिसमें से एक एग्जाम यहाँ पर ASSISTANT BOARING TECHNICIAN का भी है, जिसका एग्जाम डेट यहाँ पर 3 जुलाई बताया गया है। और यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट की फिर डिमांड हो गई कि सर इसका जो सिलेबस है उसके बारे में यहाँ पर हमको डिटेल में बताइए, और जो प्रीवियस ईयर के कट ऑफ है उसको भी हम लोग यहाँ पर समझने वाले हैं, और कितने मार्क्स अगर आपके इस बार गेन कर लेते हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्टेड पात्र के रूप में चयनित हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर इनके सिलेबस को देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग यहाँ पर कट ऑफ की चर्चा करेंगे और जो यहाँ पर पदों की जो संख्या है उसको भी हम लोग यहाँ पर इसमें चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर UPSSSC के BOARING TECHNICIAN का यहाँ पर देखिए पीडीएफ के माध्यम से यहाँ पर सिलेबस जो है प्रोवाइड कराया गया है। तो देखिए यहाँ पर जो 8 जनवरी 2020 का इसको अपडेट किया गया था आवश्यक सूचना के माध्यम से, यहाँ पर आपके जो बिंदुवार BOARING TECHNICIAN है इसको आप लोग यहाँ पर पढ़ लीजिएगा। हम लोग सीधे यहाँ पर चर्चा करते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट इसमें यहाँ पर शामिल किए गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर भाग फर्स्ट यहाँ पर सब्जेक्ट बताया गया है, प्रश्नों की संख्या, यहाँ पर अंक और समयावधि क्या है वो यहाँ पर बताया गया है। तो हम लोग देखिए टोटल यहाँ पर प्रश्न की बात करें तो देखिए टोटल प्रश्न आपके यहाँ पर 120 रहने वाले हैं और अंक भी आपके 120 रहने वाले हैं, यानी कि एक प्रश्न जो है वो एक अंक का यहाँ पर रहने वाला है। और समयावधि यानी कि टाइम की बात करें तो देखिए 1 घंटा 30 मिनट की अवधि आपको यहाँ पर संयुक्त प्रश्न पत्र के लिए यहाँ पर मिलने वाला है, यानी कि टोटल जो पेपर है आपका यहाँ पर 90 मिनट में आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। और इसमें आपको बता दें कि जो निगेटिव मार्किंग का भी यहाँ पर प्रावधान किया गया है, तो देखिए ऋणात्मक अंक दिए जाने का प्रावधान है। इसमें देखिए कुल 1/4 अंक यहाँ पर निगेटिव मार्किंग होगी। अगर आपका कोई भी यहाँ पर क्वेश्चन गलत होता है तो वहाँ पर आपको जो है कि 0.25 मार्क्स आपके यहाँ पर कट कर लिए जाएंगे, और अगर आप, अगर आप कोई भी यहाँ पर क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको वो एक अंक यहाँ पर प्रदान किए जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हिंदी पहला भाग में यहाँ पर हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता संबंधित आपके यहाँ पर 15 क्वेश्चन रहेंगे और यहाँ पर 15 अंक आपको प्रदान किए जाएंगे। वहीं भाग 2 की बात करें तो देखिए यहाँ पर सामान्य ज्ञान की बात कर रहा है, वहीं 15 या इसके भी प्रश्न रहने वाले हैं और 15 अंक यहाँ पर रहेंगे। वहीं देखिए भाग 3 की बात करें, देखिए इसमें सामान्य बुद्धि परीक्षण एवं प्रारंभिक गणित दोनों को कंबाइंड मिलाकर यहाँ पर 30 प्रश्न दिए जाएंगे और ये भी 30 अंक यहाँ पर रहने वाले हैं। और देखिए भाग 4 में टेट से संबंधित आपके यहाँ पर प्रश्न रहेंगे, जो कि टोटल यहाँ पर प्रश्नों की संख्या 60 है और यहाँ पर अंक की बात करें तो वो भी यहाँ पर 60 है। तो टोटल देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आपके 120 रहने वाले हैं, टाइम आपका यहाँ पर 90 मिनट रहने वाला है, यानी कि आपके जो एक क्वेश्चन पर 1 मिनट भी नहीं पड़ेगा, उससे कम में ही आपको यहाँ पर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना होगा।
तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर डिटेल जो इसके पाठ्यक्रम की बात करें तो देखिए सबसे पहले हिंदी की बात करते हैं हम लोग। तो हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता से संबंधित, देखिए इस भाग में अभ्यर्थी से हिंदी भाषा के ज्ञान, समझ तथा लेखन योग्यता संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। यह भाग उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की हाई स्कूल परीक्षा अथवा समक्ष परीक्षा के स्तर का यहाँ पर होगा। यानी कि देखिए जो हाई स्कूल के लेवल का जो हिंदी है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। इसका सबसे अच्छा आसान तरीका आपको हिंदी का है कि जो भी आपके UPSSSC के किसी भी विभाग का आपका पेपर हुआ हो, आप उसके हिंदी के क्वेश्चन को आप लोग देखिए और उससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि हिंदी के आपके यहाँ पर कैसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। वही देखिए हम लोग सामान्य ज्ञान की बात करें, देखिए प्रश्न पत्र का यह भाग उम्मीदवारों के चारों ओर के वातावरण के बारे में, उसकी सामान्य ज्ञान तथा समाज में उसके इस्तेमाल के बारे में उसकी योग्यता के अंकन के लिए है। इस परीक्षण में ऐसे प्रश्न भी रखे जाएंगे जिनसे ऐसी समसामयिक घटनाओं तथा प्रतिदिन दृष्टिगोचर होने जाए, यानी कि इसको करंट अफेयर्स के अकॉर्डिंग आप इसको समझ सकते हैं कि इसमें जो है जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है वो भी यहाँ पर इंक्लूड रहेंगे इसमें। यहाँ पर देखिए तथा अनुभव में आने वाले तथा तथ्य जिससे जिसमें ऐतिहासिक एवं भौगोलिक यहाँ पर तथ्य भी शामिल हो सकते हैं। वही देखिए विशेषकर भारत से संबंधित इसमें बात किया गया है, यानी कि आपको विशेषकर जो भी जीके के आप पोर्शन रहने वाला है वो भारत से रिलेटेड ही आपको यहाँ पर तैयार करना है। एवं देखिए उनके पहलुओं का ज्ञान आंका जा सकता है जिसकी किसी भी शिक्षित व्यक्ति से यहाँ पर आशा की गई हो। यहाँ पर स्टैटिक और करंट अफेयर्स दोनों को आपको यहाँ पर इंक्लूड करके चलना होगा। जो भी स्टैटिक के पोर्शन है यहाँ पर जीके में उसको आपको तैयार रखना है और जो करंट अफेयर्स जो डेली रूटीन में चलता है उसको अभी आपको यहाँ पर तैयार करके रखना है। वहीं भाग तीन की देखिए बात करते हैं सामान्य बुद्धि परीक्षण और प्रारंभिक गणित, यानी कि ये देखिए रीजनिंग वाला पार्ट है और ये यहाँ पर जनरल मैथमेटिक्स है, उसको यहाँ पर हम लोग समझते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो इस भाग में पूछे जाने वाले प्रश्नों का उद्देश्य किसी नवीन परिस्थिति को समझने, उसके विभिन्न तत्वों का विश्लेषण कर पहचान करने एवं तर्क करने की योग्यता को मापता है। इस भाग में ऐसे प्रश्न भी पूछे जाएंगे जो अनुदेशों को समझने, संबंधों, समानताओं, संगतताओं का पता लगाने, निष्कर्ष निकालने तथा बौद्धिक क्रियाओं से संबंधित है। ये देखिए यहाँ तक का पोर्शन ये रीजनिंग का है, जिसमें कि देखिए रिलेशन के ब्लड रिलेशन हो गए, यहाँ पर समानता, संगतता, यहाँ देखिए कथन निष्कर्ष के क्वेश्चन भी यहाँ पर रहने वाले हैं। और ये सब जो आपके यहाँ पर माइंड डेवलपमेंट की जो यहाँ पर रीजनिंग के जो क्वेश्चन है वहीं सब यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। और यहाँ पर देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है मैथ का पोर्शन। देखिए इसमें भिन्न हो गया, दशमलव भिन्न हो गया, L C M, L, L C M, S C F जिसको हम लोग लसा मसा बोलते हैं, भिन्न एवं दशमलव के गुणा तथा देखिए भाग है, भिन्न का दशमलव में रूपांतरण, दशमलव का भिन्न में रूपांतरण, वैज्ञानिक कैलकुलेटर से प्रयोग में यहाँ पर साधारण समस्याएं, ये यहाँ पर भिन्न के अंतर्गत जो है सवाल आपसे पूछे जाएंगे।
वहीं देखिए वर्गमूल की बात करें तो देखिए वर्ग, वर्गमूल, वर्गमूल निकालने की विधि, कैलकुलेटर के प्रयोग में साधारण समस्या। देखिए अनुपात समानुपात की यहाँ पर बात कर रहा है, इससे क्वेश्चन आएंगे। परसेंटेज और इसमें भी देखिए कुछ नॉर्मल क्वेश्चन रहेंगे परसेंटेज से रिलेटेड। वहीं देखिए बीजगणित की बात करें, जोड़ घटाना, गुणा भाग, बीजी सूत्र, देखिए रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण जो होता है A X square plus B X plus C, उस फार्मूले से यहाँ पर जो भी क्वेश्चन सॉल्व होंगे उसको यहाँ पर आपको हल करना है। क्षेत्रमिति से रिलेटेड देखिए वर्ग, आयत, समानांतर चतुर्भुज, त्रिभुज, वृत्त, अर्धवृत्त, इन सब के आपको फार्मूले याद रखने हैं। जो क्षेत्रमिति वाला ये पोर्शन है इसमें आपको इनके फार्मूले याद रखते हैं, जिससे कि यहाँ पर आप सटीक, बस केवल आपको यहाँ पर जो इसके वैल्यू है उसको रख देंगे और यहाँ पर सटीकता से आपको सॉल्व यहाँ पर आपका मिल जाएगा। यहाँ पर केवल आपको याद रखना है कि फार्मूले आपको यहाँ पर इसको याद रखना है। देखिए हमारी ठोस के आयतन की बात करें तो घन, घनाभ, सिलेंडर, स्फीयर, और ठोस का देखिए सतही क्षेत्रफल, घन, घनाभ, सिलेंडर, स्फीयर। और देखिए त्रिकोणमिति की बात करें, देखिए त्रिकोणमिति अनुपात है, कोण का माप है, त्रिकोणमिति टेबल है। देखिए यह भाग उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की जो हाई स्कूल बोर्ड है और समक्ष परीक्षा के स्तर का यहाँ पर होने वाला है। यानी कि जो आपके यहाँ पर देखिए क्वेश्चन, इससे भी जो मैथ के क्वेश्चन है वो भी यहाँ पर आपके हाई स्कूल लेवल का यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पर हम लोग देखिए भाग चार की बात करें तो यहाँ पर देखिए टेट से संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। इस भाग में अभ्यर्थियों से आईटीआई टेट संबंधी सामान्य जानकारी के प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पर पहला टॉपिक है कि आधार सुरक्षा परिचय। आप जब टेक्नीश इलेक्ट्रीशियन या किसी भी यहाँ पर बुक में आप सबसे पहला चैप्टर जो आपका होगा वो देखें यहाँ पर आधार सुरक्षा परिचय परिचय का ही होता है। व्यक्तिगत सुरक्षा, आधारभूत चोट निवारण, आधारभूत प्राथमिक यहाँ पर प्राथमिक चिकित्सा, जोखिम की पहचान और परिहार, खतरा चेतावनी, इन सबको यहाँ पर सम्मिलित किया गया है। ये आपको पार्ट फर्स्ट में यहाँ पर देखने को मिलेगा। वहीं देखिए यहाँ पर अगले यहाँ पर बात करें इस टॉपिक की तो देखिए विद्युत की जो मौलिक अवधारणाएं ये आपको इलेक्ट्रीशियन के पोर्शन में मिलेगा। जो इलेक्ट्रीशियन की बुक लेंगे आप उसको, उसमें यहाँ पर ये प्रोवाइड रहता है। देखिए इलेक्ट्रॉन सिद्धांत हो गया, फ्री इलेक्ट्रॉन के बारे में, मूलभूत तत्व है, परिभाषा है, विद्युत प्रवाह का प्रवाह प्रवाह जो है इसकी व्याख्या, कंडक्टर की परिभाषा देखिए यहाँ पर उसके गुण क्या है, इंसुलेटर क्या होता है, सेमीकंडक्टर क्या होता है, इन सब के बारे में आपसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछ सकता है। देखिए सोल्डर फ्लक्स, यहाँ पर सोल्डरिंग, ब्रेजिंग इत्यादि के बारे में यहाँ पर बात किया गया है। रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के नियम क्या हैं, सीरीज पैरेलल में आपको कॉम्बिनेशन सर्किट यहाँ पर बना कर दे देगा, ऐसे ये पैरेलल में इसको फिर इसका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है वो निकालना रहता है। वहीं देखिए किरचॉफ का नियम है, इसके अनुप्रयोग के बारे में पूछा गया है। और व्हीट स्टोन ब्रिज का सिद्धांत है, इसका क्या अनुप्रयोग है इसके बारे में। और देखिए यहाँ से देखिए इंजीनियरिंग धातु यानी कि इंजीनियरिंग मटेरियल के जो क्वेश्चन है आपको यहाँ से भी देखने को मिलेंगे। देखिए भौतिक गुण रंग हो गया, संरचना हो गया, चालकता कंडक्टिविटी जिसको बोलते हैं, चुंबकीय यहाँ पर फ्यूजिबिलिटी हो गया, विशिष्ट गुरुत्व यहाँ पर, यहाँ पर और भी जो है टेंसिनिटी, टफनेस, ये सब आप देख सकते हैं। वहीं देखिए वर्नियर कैलिपर्स को भी आपको यहाँ पर देखिए पढ़ कर जाना है, प्रोटेक्टर के बारे में, निर्माण श्रेणीकर क्या है, और डा, डा, जो देखिए यहाँ पर डायल वर्नियर कैलिपर और डिजिटल वर्नियर कैलिपर के बारे में भी आपको यहाँ पर पढ़कर यहाँ पर जाना होगा।
वहीं देखिए जो अगला टॉपिक की हम लोग बात करें तो अगर आपने यहाँ पर हाई स्कूल में या इंटर में अगर आपने फिजिक्स पढ़ा होगा तो टोटल देखिए ये टॉपिक वहाँ के पर ही कवर कर दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर इकाई से रिलेटेड क्वेश्चन है, F P S, C G S, M K S और एस आई यूनिट, लंबाई की इकाई है, द्रव्यमान एवं समय है, इकाई का रूपांतरण यहाँ पर दिया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग जो है बोरिंग टेक्नीशियन के यहाँ पर पद की बात करें तो देखिए टोटल जो है यहाँ पर चार सौ छियासी पद हैं, जो कि 2019 में यह वैकेंसी जारी किया गया था। इसमें देखिए विभाग का नाम जो है मुख्य अभियंता लघु सिंचाई विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ का है। पद नाम जो है सहायक बोरिंग टेक्नीशियन का है और जो वेतनमान है बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे है और जो उम्र है आपका अठारह से चालीस साल है। देखिए अनारक्षित जो पदों की संख्या दो सौ अड़तालीस है और एस सी कैटेगरी में एक सौ एक, एस टी कैटेगरी में आठ और अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए एक सौ उनतीस पद हैं। टोटल पदों की संख्या जो है चार सौ छियासी और देखिए जो ये अस्थायी पद है यानी कि परमानेंट आपका पद है, अगर आपका इसमें चयन हो जाता है तो अति उत्तम यहाँ पर रहने वाला है। और यहाँ पर देखिए सबसे महत्वपूर्ण बात आपको यहाँ पर बता दें कि जब ये वैकेंसी जारी किया गया था तो उस समय ई डब्ल्यू एस के पद यहाँ पर नहीं थे। बाद में यहाँ पर देखिए जो है कि ई डब्ल्यू एस अट्ठारह जुलाई 2019 के अनुसार अनुमान किए गए 10 परसेंट आरक्षण के सापेक्ष रिक्त पदों का यहाँ पर विवरण देखिए नहीं दिया गया है। लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति यानी कि ई डब्ल्यू एस को एतद संबंधी उत्तर प्रदेश शासन के कार्यालय संख्या इतना के अधीन देखिए अट्ठारह फरवरी 2019 में यहाँ पर विहित व्यवस्था का नियमानुसार अनुपालन सुनिश्चित करने के क्रम में जारी किए जाने वाले शासनादेशों के अनुसार उपयुक्त सारणी में उल्लिखित रिक्त पदों के सापेक्ष दस परसेंट यहाँ पर आरक्षण ई डब्ल्यू एस को अनुमन्य किया जाएगा। यानी कि देखिए जो यहाँ पर पद हैं इसमें तो आपको ई डब्ल्यू एस का पद नहीं बताया गया है, लेकिन जो टोटल वैकेंसीज हैं उनका यहाँ पर दस परसेंट आरक्षण यहाँ पर ई डब्ल्यू एस को मिलने वाला है। जब वैकेंसी जारी की गई थी तो उसमें ई डब्ल्यू एस का प्रावधान नहीं था, लेकिन बाद में इसको यहाँ पर ऐड किया गया है। वहीं फ्रेंड्स हम लोग प्रीवियस ईयर के यहाँ पर जो इसका कट ऑफ जारी किया गया था उसके संबंध में हम लोग यहाँ पर बात करें तो देखिए UP triple S C boring technician cut off marks 2015 उस समय क्या था कि पहले यहाँ पर जो है इसके संबंध में यहाँ पर इंटरव्यू होता था, उसके बाद आपका पहले आपका जो है यहाँ पर रिटन टेस्ट, उसके बाद जो सेलेक्ट होते थे स्टूडेंट उनका इंटरव्यू होता था, तो उसके बेसिस पे यहाँ पर इसका कट ऑफ दिखाया गया है। लेकिन अब क्या है कि जो नई यहाँ पर नीति है उसमें यहाँ पर इंटरव्यू को हटा दिया गया है, तो अब इसका आपका इंटरव्यू यहाँ पर नहीं होने वाला है। केवल आप यहाँ पर रिटन टेस्ट देने के बाद यहाँ पर फाइनली आप यहाँ पर सेलेक्ट हो सकते हैं। तो देखिए पहले क्या था कि इंटरव्यू का जो यहाँ पर प्रोसेस था पंद्रह सितंबर से छः अक्टूबर 2015 तक चला था और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए मिनिमम जो कट कट ऑफ मार्क हैं वो यहाँ पर निर्धारित किए गए थे। तो देखिए जो अनरिजर्व ओबीसी एससी तीनों कैटेगरी के लिए देखिए यहाँ पर 45 मार्क्स जो है कि कट ऑफ यहाँ पर रखा गया था। वहीं देखिए एसटी की बात करें तो चालीस दशमलव पाँच मार्क था। वहीं horizontal reservation minimum cut off की बात करें तो देखिए डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर की बात करें तो उनतालीस नंबर। वहीं देखिए जो एक्स सर्विस मैन थे उनके लिए सत्ताईस मार्क्स थे और फीमेल कैटेगरी के लिए यहाँ पर सत्ताईस मार्क्स रखे गए थे। तो यहाँ पर अगर हम लोग इस बार की बात करें तो इस बार आपको इसमें जो जनरल ओबीसी कैटेगरी है इसमें कम से कम आपको 10 नंबर और ऐड कर लेने हैं और सभी और अन्य कैटेगरी में 7 से 8 नंबर आपको यहाँ पर और ऐड कर लेना है। उसके बाद ही आप अपने सेफ स्कोर यहाँ पर समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए साथ जुड़े रहिए हमारे साथ। अब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि अगला सिलेबस और कट ऑफ किस यहाँ पर वैकेंसी के बारे में बताया जाए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उसका वीडियो बनाने का प्रयास किया जाएगा। Thanks for watching this video.